नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं geography यानी भूगोल को। और सबसे पहले हम indian geography को जो है वो कंप्लीट करेंगे। और indian geography शुरू करने से पहले हमें भारत के बारे में कुछ जानना जरूरी है, यानी भारत का परिचय हमें जानना जरूरी है। और ये पार्ट वन है, भारत के परिचय से रिलेटेड होगी। पार्ट टू भी भारत का परिचय ही आने वाला है, क्योंकि काफी ज्यादा कुछ है इसमें बताने को। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसको पार्ट वाइज डिवाइड कर दें, सिर्फ दो पार्ट आएंगे, फिर उसके बाद हम अलग से सेक्शन के ऊपर चले जाएंगे। सारी चीजों को हम देखेंगे कि भाई भारत के अंदर जो पर्वत है, लेकिन इस वीडियो में नहीं, आने वाली वीडियोस के अंदर। अभी यहाँ पर तो हम Location के ऊपर बात करेंगे, तो आने वाली वीडियोस के अंदर हम भारत की जो है पर्वत हो गए या फिर जलवायु या एग्रीकल्चर, परिवहन, जनसंख्या, जनजाति, सारी चीजें जो है हम कवर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। पीडीएफ जो आप लोगों को प्रोवाइड कराई जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें Introduction of India यानी भारत का परिचय के ऊपर बात करनी है। तो भारत का परिचय अगर हमें समझना है तो तीन चीजों को हमें समझना होगा। पहला तो नेम, भारत का जो यानी इंडिया के जो हमें नेम दिए गए हैं, अलग-अलग जो लोगों ने हमें नेम दिए रखे हैं, पहले तो हम उनको जान लेते हैं। फिर हम Location के ऊपर बात करेंगे कि भारत जो है वो जो ग्लोब है वहां पर कहां पर, मतलब कि कौन सी Location पे आता है, उत्तरी गोलार्ध में या दक्षिण गोलार्ध में या वेस्टर्न हेमिस्फीयर या ईस्टर्न हेमिस्फीयर, तो Location हम देखेंगे। फिर हम Boundary के ऊपर चर्चा करेंगे। Boundary के साथ साथ हम Dispute के ऊपर भी चर्चा करेंगे कि किस देश के साथ किस एरिया को लेकर हमारे साथ विवाद बना हुआ है, कब से बना हुआ था, आज की डेट में कहां पर पहुंचे, तो सारी चीजें हम इसमें देखने वाले हैं। तो यहां पर हम स्टार्ट करते हैं नेम को, कि भारत को अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग नाम से पुकारा। जैसे किसी ने इंडिया कहा, किसी ने भारत कहा, किसी ने हिंदुस्तान कहा, किसी ने आर्यवर्त कहा, किसी ने जम्बू द्वीप कहा। तो ये सारी चीजें जो है हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। यानी इंडिया, इंडिया यानी देखिए ये जो वीडियो है या फिर जो ये अब geography की, अ, सीरीज होने वाली है वो बायलैंग्वेज में होने वाली है कि आप लोगों को हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही चीजें प्रोवाइड करवाई जाएंगी। जो चीज इंग्लिश में लिखी होगी वो हिंदी में मैं लिख दिया करूंगा, टेंशन ना लो। मैंने कोशिश की है कि आप लोगों के लिए बायलैंग्वेज चीजें ही लेकर चलूं मैं। तो इंडिया यानी ये जो नाम है वो किसने दिया? तो हमारे देश में जो ग्रीक आए थे, ग्रीक बोले तो यूनानी, यूनानी जो थे इन्होंने भारत इंडिया नाम दिया था। इंडिया नाम क्यों दिया था? क्योंकि इंडस जो नदी थी, इंडस नदी के पूर्व में पड़ता है, तो इसलिए यहां पर नाम दे दिया गया इंडिया। तो ये यूनानियों के द्वारा दिया गया था। भारत जो है वो एक राजा भारत हुआ करते थे हमारे देश में, तो उनके नाम पर कहा जाता है कि भारत नाम रखा गया। हिंदुस्तान जो था, यहां पर लिख देता हूं, कहीं सोचे कि सर आपने तो हिंदी में कहा था, हिंदी में तो नहीं मिला आपने, तो ये हिंदुस्तान जो है वो नाम दिया गया था जो हमारे देश में पर्शियन, पर्शियन हो गए, पर्शियन यानी कहें ईरानी, ईरानी जो आए थे इन्होंने इस इंडस यानी इस सिंधु नदी को हिंदू नदी कहा था। इस हिंदू नदी, इस हिंदू नदी के पूर्व में पड़ने के कारण जो है यहाँ पर हिंदुस्तान ये नाम रखा गया। तो काफी ज्यादा चीजें हो गई हमारे सामने इंपॉर्टेंट। फिर आर्यवर्त, आर्यवर्त जो है इसे भारत को क्या कहा जाता है? लैंड ऑफ, लैंड ऑफ आर्या कहा जाता है, लैंड ऑफ आर्याज कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? देखिए अफगानिस्तान में खैबर पास पड़ता है, उस खैबर पास से होकर आर्य जो थे वो भारत के अंदर आए थे। कहा जाता है कि यहाँ पर प्रमाण मिलते हैं भारत में आर्यों के रहने के, तो इस कारण जो है भारत को आर्यों का लैंड भी कहा जाता है। तो यहाँ पर आर्यवर्त जो है एक नाम रखा गया। जम्बूद्वीप जो है ये पुराणों में मिलता है अपने को, जो पुराण है पुराणों में जम्बूद्वीप का नाम हमें वहां पर वर्णन किया गया है, तो पुराणों से इसका नाम आ गया जम्बूद्वीप। तो हमने नाम देख लिए, इंडिया हो गया, भारत हो गया, हिंदुस्तान हो गया, आर्यवर्त हो गया और जम्बूद्वीप हो गया। तो ये हमारा यहाँ पर नाम का सेक्शन कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ पर हम सेकंड यानी लोकेशन की बात करेंगे, फिर हम इसके बाद डिस्प्यूट पे चलेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोगों को लोकेशन समझनी है तो लोकेशन के लिए आप लोगों को कुछ चीजें जाननी जरूरी हैं, जैसे ग्लोब। ग्लोब क्या होता है? देखिए ग्लोब जो है, यहां पर लगा देता हूं, ग्लोब जो है वो मॉडल, मॉडल ऑफ अर्थ होता है, मॉडल ऑफ अर्थ मतलब कि अर्थ का एक तरीके से पृथ्वी का प्रारूप, प्रारूप को ही ग्लोब कहा जाता है। हिंदी में लिख लेता हूं, पृथ्वी के प्रारूप, प्रारूप को ही, प्रारूप को ही ग्लोब कहा जाता है। हमें क्यों जरूरत पड़ी इस चीज की? देखिए पृथ्वी को तो हम आसमान में जाकर या फिर कहीं अंतरिक्ष में जाकर मापने से रही कि हाँ यहाँ पर ये चीज है, यहाँ पर ये चीज है, तो वो हम मापने से रहे, तो कहीं ना कहीं हमने उसका एक स्ट्रक्चर तैयार कर लिया छोटा सा, ताकि हम यहाँ से लोकेशन का पता कर सकें। तो ग्लोब की इसलिए जरूरत पड़ती है, मॉडल ऑफ द अर्थ कह सकते हैं या फिर पृथ्वी के प्रारूप को ही ग्लोब कहा जाता है। तो ये चीज होगी। अब ग्लोब को आपने कभी देखा हो, चलो नहीं देखा तो आज मैं यहां पर दिखा दूंगा, टेंशन ना लो। तो यहां पर ग्लोब को ना दो चीजों में डिवाइड किया होता है, या फिर कहें कि उसके ऊपर दो तरीके की लाइन होती है। डिवाइड दो, ग्लोब को डिवाइड नहीं किया होता, इसके ऊपर दो तरीके की लाइन होती है। एक होती है हॉरिजॉन्टल, एक होती है वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल होती है यहां पर इस तरीके की, यहां पर आप देख रहे हैं ना लेटी हुई लाइन होती है, इसको Latitude कहा जाता है, हिंदी में उसे अक्षांश कहा जाता है। क्लियर। अब ये जो लेटी हुई लाइन जो होती है, यहां पर मैं आपके सामने एक चीज बनाना चाहूंगा, एक मिनट। ये जो ऊपरी जो हिस्सा होता है, यहां पर मान लीजिए ये चीज थी इक्वेटर थी, यानी एक ऐसी लाइन जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट दे। ऊपर वाले हिस्से को उत्तरी गोलार्ध कहा गया और नीचे वाले हिस्से को दक्षिणी गोलार्ध कहा गया, यानी इसको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहा गया, इसको सदर्न हेमिस्फीयर कहा गया। तो यहां पर ये जीरो, जीरो डिग्री इक्वेटर थी, ये Latitude कहलाई। Latitude बोले तो लेटी हुई थी, इससे नाम याद रख लेना, यानी अक्षांश कहा जाता है, हॉरिजॉन्टल लाइन कह सकते हो आपको। तो यहां पर ये जो थी, जो जीरो डिग्री जो इक्वेटर थी, वो ऊपरी वाले हिस्से को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड कर रही थी और निचले वाले हिस्से को वो सदर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड कर रही थी। अब आप सोचोगे सर ये हम समझ क्यों रहे हैं, क्योंकि एक बार आपको अगर भारत की लोकेशन जाननी है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ग्लोब के बारे में जानना होगा, ग्लोब के ऊपर जो लाइन खींची गई है उनके बारे में जानना होगा, फिर आपको समझ में आएगा कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर क्या है और सदर्न हेमिस्फीयर क्या है। तो यहां तक तो मुझे लगता है कि आप लोगों को कवर हो गया होगा कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में क्या फर्क होता है। ये जीरो डिग्री इक्वेटर होती है, लेटी हुई लाइनों को Latitude कहा जाता है। फिर हम यहां पर बात करते हैं वर्टिकल लाइंस की। वर्टिकल लाइंस में ऐसे खड़ी हुई लाइन होती है, ठीक है, इसे Longitude कहा जाता है। लॉन्ग ऐसे समझो लंबी लंबी लाइनें होती हैं जो, तो इसी ये भी जीरो डिग्री होती है। तो यहां पर जो है इस साइड के हिस्से को, इस साइड के हिस्से को वेस्टर्न हेमिस्फीयर कहा जाता है और इस साइड वाले हिस्से को ईस्टर्न हेमिस्फीयर कहा जाता है। क्लियर? तो दो चीजें हमने देखी हैं, एक तो हॉरिजॉन्टल लाइन जिसको हम Latitude लाइन कह सकते हैं या फिर अक्षांश कह सकते हैं हिंदी के अंदर। यहां पर अक्षांश जो है वो पृथ्वी को दो बराबर बराबर भागों में बांट रहा है। ऊपरी वाले हिस्से को क्या कहते हैं? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और निचले वाले हिस्से को हम क्या कहते हैं? Southern hemisphere. सेम हमने वर्टिकल लाइन या ऊर्ध्वाधर लाइन जो कह सकते हैं जिसे Longitude यानी देशांतर कहा गया है, वो भी पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रहा है, एक वेस्टर्न हेमिस्फीयर में और एक ईस्टर्न हेमिस्फीयर में। अब ये सर चीजें हमें क्यों बता रहे हो, थोड़ा सा इसका हमें खुलासा करके दो। तो अब ये जो चीज मैंने आप लोगों को बताई है ना, ये भारत के लोकेशन समझने में बहुत हेल्प करेगी। ये आप यहां पर देखेंगे ना, एक मिनट, अरे कहाँ गई, अरे अच्छा इसमें दिखेगा नहीं, एक मिनट में ब्लैक कलर कर लेते हैं। अच्छा ये जो आप लाइन देख रहे हो ना, ये वाली लाइन, ये, ये है इक्वेटर, ठीक है। अब इक्वेटर के मैंने जैसे कहा ना ऊपरी हिस्से को क्या कहा जाता है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। तो भारत कहां पर आ जाता है? अब जरा सोच कर देखो भाई, ऊपरी हिस्से में आ रहा है तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कहा जाता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आ गया। तो निचले वाले हिस्से को क्या कहेंगे? सदर्न हेमिस्फीयर कहेंगे। तो एक चीज तो क्लियर हो गई कि भारत कौन से गोलार्ध में पड़ता है? उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है। एक तो ये चीज ध्यान रखना। दूसरी चीज यहां पर आप लोगों को देख रहे होंगे, यहां पर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजर रही है। वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत से ही होकर गुजरती है, यानी कर्क रेखा कहा जाता है इसको। ये कर्क रेखा होती है, भूमध्य रेखा होती है, ये मकर रेखा होती है, ठीक है। एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं, वो अफ्रीका है। खैर उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन मैं अभी आपको ऐसी एडिशनल इंफॉर्मेशन दे दी, मुझे बात नहीं करनी चाहिए थी। फिर भी समझ लो कि एक ऐसा कॉन्टिनेंट जिससे तीनों रेखाएं होकर गुजरती हैं वो यहां पर हो गया अफ्रीका। तो भारत में से कौन सी रेखा होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा होकर गुजरती है। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, धीरे धीरे आगे जैसे हम चलेंगे, समझेंगे, पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएंगे। एकदम से अपने दिमाग के घोड़े तेज मत दौड़ाने बैठना कि सर कर्क रेखा का क्या फर्क पड़ता है, क्यों यहाँ पर, सारी चीजों को एक एक करके हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपने समझा ये कर्क रेखा जो है वो भारत के मध्य में से गुजरती है और भारत, भारत के लगभग मध्य में से गुजरती है, और यहाँ पर भारत जो है वो उत्तरी गोलार्ध में आता है। अब यहां पर बात करें कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर में या ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, सर इसके बारे में बता दो। आपने यहां पर इक्वेटर के पर्सपेक्टिव से तो बता दिया कि भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में आता है। ये जो Longitude जीरो डिग्री Longitude है इसके पर्सपेक्टिव में बताओ ना कि भारत कहां पर आता है। तो यहां पर आप प्राइम मेरिडियन देख रहे हो ना, ये प्राइम मेरिडियन ये रही, ये जीरो डिग्री प्राइम है, ये, ये जो है वो जीरो डिग्री Longitude है, इसको माना गया। तो इसके इस साइड देखा जाए तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आ जाते हैं। खैर यहां पर समझ नहीं आएगा, मैं आपको इस दूसरी इमेज से समझाता हूं, समझिए। ये रहा आपके सामने, ये इंडिया है, यहां पर ये जी जीरो डिग्री इक्वेटर, तो जीरो डिग्री इक्वेटर है तो ऊपर की तरफ देखेंगे तो ऊपर की तरफ तो आ गया अपने पास नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आ गया अपने सामने इंडिया, तो उत्तरी गोलार्ध में अपने भारत आ गया। और यहां पर आप देखेंगे ये है जीरो डिग्री, ये है जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन, तो इसके इस साइड हिस्से को कहा जाता है ईस्टर्न हेमिस्फीयर और इसके इस साइड हिस्से को कहा जाता है वेस्टर्न हेमिस्फीयर। अगर आपको यह समझ में आ रहा है कि भारत कौन से हिस्से में पड़ता है तो मुझे लगता है कि बताने की जरूरत भी नहीं होगी। भारत जो है वो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। कहां पर? एक तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में और एक नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। क्लियर हुआ? तो ये चीजें समझ में आ गई होंगी, उम्मीद करते हैं। और नहीं आई तो वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट है, वापस रिपीट करके सुन सकते हो। कोई ऐसा नहीं है कि एक बार, दो बार, तीन बार ही कोई इसमें टाइम लिमिट रखी गई है कि नहीं भाई इतनी बार ही देख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। आगे चलते हैं, थोड़ा सा और लोकेशन के बारे में हम जानते हैं। तो आपको उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध या फिर पश्चिमी गोलार्ध या फिर पूर्वी गोलार्ध, ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। तो भारत जो है, मैं यहां पर लिख देता हूं, अरे कहाँ गए भाई साहब, ये पेन भी हमारे तो लगता है इनको कभी-कभी दौरे पड़ जाते हैं कि बीच-बीच में गायब हो जाते हैं। चलो देखो आगे ना, नाराज हो जाते हैं कभी-कभी। चलिए तो यहां पर लिख देता हूं कि भारत जो है, यहां पर लिखते हैं भारत जो है वो उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है, ठीक है। और भारत जो है, एक मिनट है, इसको फिर से दौरे पड़ रहे हैं, इसको बोल दिया ना लगता है कि बुरा लग गया इसको। एक उत्तरी गोलार्ध में आता है और एक पूर्वी गोलार्ध में आता है। तो ये चीजें आपको समझ में आई, ठीक है। एक बार मुझे ये रफ करना पड़ेगा क्योंकि मुझे यहाँ पर ऊपर से कुछ लाइनें गुजारनी है। तो ये चीजें आपने लिखनी है, बाकायदा कॉपी लेके बैठना है, ऐसा नहीं है कि सारी चीजें मैं लिखी हुई दे दूंगा। मैं लिख सकता था लेकिन जानबूझ के मैंने चीजों को कम रखा है ताकि आप लोग साथ ही साथ कुछ चीजें नोट्स भी करते रहें। ये सारी चीजें तो आपको पीडीएफ में मिलेंगी मिलेंगी, लेकिन कुछ चीजें आपको नोट्स भी करनी है। तो ये चीज समझ में आ गई कि भारत कहां पड़ता है, उत्तरी गोलार्ध में और पूर्वी गोलार्ध में। ओके, अब आगे चलते हैं। अब यहां पर मैं मान लेता हूं कि ये जो था, ये क्या था अपने पास, ग्लोब था। अब इस ग्लोब में से इस बीच में से जा रही थी जीरो डिग्री इक्वेटर, क्लियर। अब यहां पर जीरो डिग्री इक्वेटर जा रही थी और इसके यहां से बीच में से एक और जा रही थी जीरो डिग्री Longitude यानी प्राइम मेरिडियन, ये जा रही थी।
ओके भाई, ये भी समझ लिया हमने। अब भारत जो है भाई, भारत जो है वो कहीं ना कहीं यहां पर पड़ता है, यहां पर पड़ता है क्योंकि इसके मध्य में से, लगभग इसके मध्य में से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजर रही है। तो भारत की Location यहां पर आपको समझ में आई कहां पर है। ओके, अब ये जो रेखाएं हैं वो कहीं ना कहीं इसको भी टच करेंगी। देखिए भारत में मान लेता हूं ये कंडीशन है भारत की, तो भारत के ऊपर से भी कोई Longitude जारी होगी और इसके एक नीचे से भी कोई Longitude जारी होगी। ये वाला विस्तार जो है हमें निकालना है कि भारत की जो Longitude और Latitude जो है वो विस्तार कितना है, Latitude विस्तार कितना है और लॉन्गिट्यूडनल विस्तार कितना है भारत का, हमें यह जानना है। तो अब यहां जरा देखो, मैं इसको रफ कर देता हूं। यहां से कोई लाइन आई होगी और यहां से जब कोई लाइन आई होगी तो भारत के इस हिस्से को टच किया होगा उसने और यहां से ऐसे गुजर गई होगी। तो भारत में से इस हिस्से को जो टच किया है, ये टच करने वाले इस लाइन की मतलब आ, कहें कि नाम क्या है, या फिर कहें नाम की नाम नहीं तो इसका कुछ ना कुछ तो डिग्री होगा यहाँ पर। तो इस लाइन को कहा जाता है, ये जो लाइन है यहाँ से भारत को जो टच करके जरूरत है चार डिग्री चार मिनट, चार डिग्री चार मिनट कहा जाता है। सर ये समझ में नहीं आया ये डिग्री कैसे निकालते हैं, तो डिग्री मैं समझा देता हूँ डिग्री कैसे निकालते हैं। देखिए ये ग्लोब मैंने बना लिया, तो ये ग्लोब जो मैंने बनाया तो इसके मध्य में से मैंने एक जीरो डिग्री इक्वेटर गुजार ली। अब जीरो डिग्री इक्वेटर गुजार ली, समझ लेते हैं ये सेंटर है। अब ये सेंटर है तो यहां से लेकर यहां तक ये जो एरिया बनेगा ये आठ डिग्री का होगा, तो ये आठ डिग्री को ऐसे मिला दिया जाएगा, कहीं पर भी देख लीजिए आठ डिग्री का इस एरिया को मिला दिया जाएगा और ऐसे जो है वो डिग्री डिसाइड की जाती है, जी सेंटर से डिग्री डिसाइड कर दी जाती है। अब देखो भारत आठ डिग्री का जो यहाँ पर एरिया हो गया, तो अब समझ में आएगा ना आठ डिग्री कैसे निकाला। तो आठ डिग्री चार मिनट का यहाँ से एक जो है वो रेखा यहाँ से टच करती हुई जा रही है और इस ये जो रेखा होती है वो तमिलनाडु में होती है और इसी को इसी को कहा जाता है, यहाँ पर यहाँ पर लिखता हूँ, ये जो एरिया है इसको कहा जाता है, ये जो नाम है यहाँ पर जो स्थान है इसको कहते हैं कैप कैमोरिन, कैप कैमोरिन। तो इसको कैप कैमोरिन के नाम से पुकारा जाता है। अब यहां पर जो भूमध्य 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 सॉरी बार बार इक्वेटर का नाम आता है, कि अगर आप बात करें कि भारत के मुख्य भूमि का विस्तार दक्षिणतम दक्षिणतम मुख्य भूमि के विस्तार को किस नाम से पुकारा जाता है, तो कैप कैमोरिन के नाम से उसे पुकारा जाता है। कहां पर पड़ता है? वो तमिलनाडु में पड़ता है। उसमें मतलब कि उसका एक्सटेंशन, मतलब कि कहें उस लाइन पे कौन सी डिग्री गुजरती है, वो आठ डिग्री चार मिनट वहां से एक रेखा यानी एक कहें Latitude जो है वो होके गुजर रही होती है। तो ये Latitude यहां से होके टच हो रही होती है। अब बात करें यहां से एक ऊपर से भी तो जा रही होती है ना, इस एरिया को भी टच करेगी। तो ये जो है इस लाइन को, यहां पर ये जो लाइन है, ये लाइन कौन सी होती है? ये लाइन होती है सैंतीस डिग्री छह मिनट, ये होती है सैंतीस डिग्री छह मिनट। यहां पर क्लियर हुआ यहां पर।
तो भारत का विस्तार यहां पर देखिए, तो भारत का विस्तार, अरे यार, तो भारत का विस्तार जो है यहां समझिए, इस लाइन को ये आठ डिग्री चार मिनट से लेकर और इस लाइन को सैंतीस डिग्री छह मिनट तक, ये इस तरीके से Latitude का जो है वो अक्षांश के बीच में, Latitude मतलब कि जो ये अक्षांश है इनके बीच में फैला हुआ है। ये अब बात करें ये टोटल एरिया कितना आ जाता है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसकी टोटल कितनी लेंथ आ जाती है कि भाई यहाँ से लेकर आपने इस लाइन तक तो खींच दिया, आप मुझे बताओ ये टोटल एरिया या फिर इसकी लंबाई कितनी हो जाती है। तो इसकी लंबाई हो जाती है भाई, ध्यान रखना, इसकी लंबाई जो होती है तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। ध्यान रखना कि भारत जो है इस हिस्से से लेकर और इस हिस्से तक नीचे कैप कोमोरिन तक, इसमें टोटल लेंथ लगी हुई है तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। और यहां पर इस हिस्से को भी कुछ कहा जाता है, सर निचले वाले हिस्से को तो आपने कैप कोमोरिन कह दिया, यहां पर क्या कहते हैं, और इस हिस्से को कहा जाता है इंदिरा कोल। ठीक है, यहां पर जो है मैं लिख देता हूं, इसको कहा जाता है इंदिरा, इसको कहा जाता है इंदिरा कोल, ये होता है इंदिरा कोल। अब क्वेश्चन ध्यान से समझना कि मैं क्या कहने वाला हूं, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारत के भारत के उत्तरी, उत्तरी हिस्से, मतलब कि जो हमारा होता है ना कि सबसे उत्तरी हिस्से को क्या नाम दिया जा गया है, तो भारत के सबसे उत्तरी हिस्से को क्या नाम दिया गया है, तो ध्यान रखना ये नाम दिया गया है इंदिरा कोल। और इंदिरा कोल कहां पर पड़ता है, जम्मू कश्मीर में पड़ता है। तो ये चीज हमारे सामने होगी। भारत के दूसरा क्वेश्चन है कि भारत की मुख्य भूमि के दक्षिणतम दक्षिणतम पॉइंट को क्या कहा जाता है। देखिए एक मैंने ना यहां पर एक टर्म बोली है मुख्य भूमि के, कि भारत की मुख्य भूमि के दक्षिणतम हिस्से को क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है कैप कोमोरिन। कहां पड़ता है, तमिलनाडु में पड़ता है। क्लियर हो गया। अब पूछा जाए कि यही है क्या सबसे दक्षिण का हिस्सा, दक्षिणतम बिंदु यही है क्या कैप कोमोरिन? नहीं, ये नहीं है। क्यों नहीं? तो आप ये देखेंगे ना हमारे सामने ये है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जो हमारा ही हिस्सा है, हमारे भारत का ही हिस्सा है। तो यहां से भी तो एक लाइन गुजर रही होती है ना, ये देखो यहां से भी तो एक लाइन गुजर रही होती है। तो इस ये लाइन जो है वो इस हमारे जो द्वीप को है टच कर रही होती है, और यहां पर जो ये लाइन होती है वो होती है छह डिग्री चार मिनट। अब पूछा जाए आपसे कि भारत के सबसे दक्षिणतम बिंदु को क्या कहा जाता है। देखिए दो क्वेश्चन होते हैं कि भारत के सब, भारत की मुख्य भूमि के दक्षिणतम बिंदु को कहते हैं कैप कोमोरिन। अब पूछ ले कि भारत के सबसे दक्षिणतम बिंदु को क्या कहते हैं। अब मुख्य भूमि नहीं कह रहे, मुख्य भूमि तो ये होगी ना, ये भूमि से तो टच तो नहीं हो रहा ना, ये आइलैंड है एक तरीके का। तो यहां पर जो है इसको कहा जाता है दक्षिणतम बिंदु। तो इस दक्षिणतम बिंदु को यहां पर एक मिनट, यहां पर इसको कहा जाता है इंदिरा पॉइंट, इसको कहा जाता है इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट कहा जाता है। ठीक है, ये कहां पर पड़ता है? ये ग्रेट निकोबार में पड़ता है। ये कहां पर पड़ता है भाई? ये ग्रेट निकोबार में पड़ता है। क्लियर हो गया। अब इसको अलग-अलग नाम से भी पुकारा जाता है, इस इंदिरा पॉइंट को अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। इसको कोई पारसीन भी कह देता है, कोई क्या, हम इसी के नाम से भी बोल, बोल, बोल दिया जाता है इसको, इसको पारसीन भी कह सकते हैं, इसको लाही चिंग भी कह सकते हैं हम, इसको लाही चिंग भी कह सकते हैं हम, या फिर इसको पिग्मेलियन भी कह सकते हैं, पिग्मेलियन भी कह सकते हैं इसको, इसको पिग्मेलियन भी कह सकते हैं। तो तीन नाम हो गए हमारे सामने, एक पिग्मेलियन, एक लाही चिंग हो गया और एक पारसेन हो गया। इंदिरा पॉइंट होगी, कहां पर पड़ता है? अपने दक्षिणतम बिंदु को कहा जाता है, भारत के दक्षिणतम बिंदु को इंदिरा पॉइंट कहा जाता है, जो ग्रेट निकोबार में पड़ता है। क्लियर हो गया। तो ये चीजें जो है हमने Latitude के अकॉर्डिंग ये चीजों को हमने समझ लिया है। लेंथ कितनी है मुख्य भूमि का पूछा गया, 3214 किलोमीटर हो जाती है। सबसे दक्षिणतम मुख्य भूमि के दक्षिणतम बिंदु यानी 8 डिग्री 4 मिनट को यहां पर जो टच करती है उसको स्थान को क्या कहते हैं? कैप कैमोरिन कहते हैं। वो सबसे उत्तरी बिंदु को क्या कहा जाता है? यहाँ पर 37 डिग्री 6 मिनट से होकर जो लाइन टच करती है उसको इंदिरा कोल कहा जाता है, जो अपने जम्मू कश्मीर में आ जाता है एरिया में। क्लियर हो गया। ये तो हमने इस विवाह इस एंगल से जान लिया हमने। अब बात करें कि सर आपने Latitude का बता दिया, एक बार जरा Longitude का भी तो बता दीजिए। तो Longitude बोले तो यहाँ इस एरिया में, ये जो एरिया है भाई देखिए मैंने आप लोगों के सामने ये मैप रखा, तो ये रहा और ये यहाँ से भी तो कोई लाइन टच करती हुई जाएगी ना, जैसे हमने देखा एक लेटी हुई लाइन होती है अक्षांश जिन्हें Latitude कहते हैं, एक खड़ी हुई लाइन यानी Longitude जिन्हें देशांतर कहा जाते हैं। हमने Latitude के अकॉर्डिंग तो अपनी लोकेशन समझ ली, एक बार जरा Longitude के अकॉर्डिंग भी लोकेशन समझा दीजिए। तो Longitude के अकॉर्डिंग यहां से एक लाइन जो टच करती हुई भारत से गुजरती है और यहां से एक मिनट, यहां से जो एक लाइन टच करती हुई गुजरती है, तो ये जो एरिया है या फिर यहां पर इन कौन कौन सी लाइन होती है जरा इनको देख लेते हैं। ये जो लाइन है ये अरुणाचल प्रदेश में आती है। अरुणाचल प्रदेश में ये जो एरिया है इसको कहा जाता है किबुथू, ठीक है। ये जो एरिया होता है किबुथू, यहां पर ये कौन सी डिग्री आती है? 37 डिग्री 25 मिनट, ठीक है, अरे लिखा नहीं गया, 37 डिग्री 25 मिनट, तो ये लाइन होगी इसका, ठीक है। ये डिग्री मैंने आप लोगों को बता दी। अच्छा, यहां पर कौन सी आती है? यहां पर जो गुजरात से होकर टच होकर निकलती है, ये जो है ये है 68 डिग्री, 68 डिग्री 7 मिनट, ये सारा पूर्वी चलता है। देखिए फिर से बता देता हूं, 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी, ठीक है, नॉर्दर्न, 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी है ये। अब यहां पर 37 डिग्री 25 मिनट पूर्वी है ये। पूर्वी क्यों? क्योंकि आपको बताया ना कि भारत उत्तरी गोलार्ध में और पूर्वी गोलार्ध में पड़ता है, तो उत्तर और पूर्व चलेगा ना पश्चिम ना दक्षिण चलेगा, इस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। तो ये हो गया 37 डिग्री 25 मिनट पूर्वी, और यहां पर हो गया 68 डिग्री 7 मिनट, ये भी पूर्वी ही चलेगा, ठीक है। तो ये हो गया अपने सामने गुजरात का एरिया। और इस पॉइंट को क्या कहा जाता है? यहां पर जो पॉइंट होता है इसको कहते हैं गुहार मोती, ठीक है। यहां पर जो पॉइंट होता है उसको कहते हैं गुहार मोती, जो राजस्थान इसमें गुजरात में पड़ता है, गुहार मोती। क्लियर हो गया। तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया। अब सर आपने जो लेंथ बताई थी ये तो बता दी थी कि भाई Latitude के अकॉर्डिंग आपने लेंथ बता दी थी, अब Longitude के अकॉर्डिंग भी तो लेंथ बता दीजिए कि भाई Longitude के अकॉर्डिंग जो है वो लेंथ कैसे कितनी आती है। तो Longitude यानी यहां से लेकर एक मिनट, यहाँ से लेकर आप बात करें कि भाई ये जो एरिया है इसकी टोटल लेंथ कितनी निकलती है, तो ये जो है वो लेंथ निकलती है टोटल 2933 किलोमीटर। तो ये ध्यान रखना, पूछा जाता है एग्जाम में कि भारत का लॉन्गिट्यूडनल जो है वो विस्तार कितना है, भारत का लैटिट्यूडनल विस्तार कितना है, ये क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, मैंने देखे हुए हैं। आने वाले देखिए इस चैनल के ऊपर आप लोगों को अलग से वीडियो मिल जाएगी जिसके अंदर मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवा रखे हैं indian geography के। तो वहाँ पर आप देखेंगे ना कि भारत की लोकेशन से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में पूछे जाते रहे हैं। तो वहाँ पर यह पूछा भी गया है कि लेंथ कितनी है, लॉन्गिट्यूडनल लेंथ कितनी है, लैटिट्यूडनल लेंथ कितनी है, अक्षांशीय विस्तार बताइए, अपना देशांतर विस्तार, विस्तार बताइए भारत का, सबसे उत्तरी बिंदु को क्या कहा जाता है, मुख्य भूमि के दक्षिणतम बिंदु को क्या क्या कहा जाता है, या फिर सबसे दक्षिणतम बिंदु को क्या कहा जाता है। तो ये सारी चीजें जो है वो एग्जाम में पूछी गई हैं। अब यहाँ पर ये जो आपको लाइन दिख रही है ना साढ़े बयासी डिग्री, ये जो है वो एक तरीके से इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, I S T कहा जाता है इसको, I S T, जिसके अकॉर्डिंग भारत का टाइम निर्धारित किया जाता है यहाँ पर। खैर इसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन अभी नहीं करेंगे। अभी आपको मैंने लोकेशन के बारे में बता दिया भारत की। तो चलिए अब आगे चलते हैं। अब बात करते हैं Boundary के बारे में। अब हमने लोकेशन भी देख ली भारत की कहाँ पर आती है, अब हमें Boundary जाननी है। देखिए Boundary जो है तीन तरीके की Boundary है। एक होती है फिजियोग्राफी Boundary, जिसे भौगोलिक सीमा कहते हैं। भौगोलिक सीमा बोले तो अभी आपके सामने यहाँ पर ये जो मैप है ना, इसमें ये इटली आप देख रहे हो ना, ये इटली हो गया, और यहाँ पर ये फ्रांस देख रहे हो। तो ये फ्रांस और इटली आपस में Boundary बना कैसे रहे हैं? एक आल्प्स पर्वत की, इस आल्प्स पर, आल्प्स के द्वारा ही जो है ये Boundary बनाए हुए हैं। एक भौगोलिक यानी एक प्राकृतिक Boundary इसमें मानी गई है, पर्वत है यहाँ पर ये, ठीक है, जो पर्वत से जो नदियों से बटे हुए क्षेत्र होते हैं ना, मतलब कि ये मान लेते हैं कि भाई ये नदी यहाँ से गुजर रही है तो यहाँ से ए नाम का देश हो जाएगा और इस साइड का जो है वो बी कहलाएगा ये देश। तो ये जो होता है इसको भौगोलिक सीमा कहते हैं, यानी फिजियोग्राफिक Boundary कहते हैं। क्लियर हुआ? अब ये हो जाता है हमारे सामने फिजियोग्राफिक Boundary. सेकंड नंबर पे आती है जियोमेट्रिकल Boundary, जिसमें Longitude और Latitude का काम होता है। जैसे मैंने आप लोगों को अभी Longitude और Latitude का मतलब बताया कि क्या होता है, कैसे सर कोई एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है ना, जैसे एक 49 डिग्री 49th पैरेलल जो है यहाँ से यूनाइटेड स्टेट और हमें जो यूएस हो गया और कनाडा हो गया, इनको अलग करती है, यानी ये एक Boundary मानी जाती है। यहाँ पे 38th पैरेलल लाइन जो है वो साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में से गुजरती है। तो ये लॉन्गिट्यूडनल इनको सीमा मतलब यह Boundary बनाई होती है। एक फिजियोग्राफिक Boundary होगी हमारे सामने, एक जियोमेट्रिकल Boundary होगी, यानी जिसमें Longitude और Latitude का इस्तेमाल किया जाता है। फिर एक आती है आर्टिफिशियल कह लो या उसे पॉलिटिकल कह लो। आर्टिफिशियल मतलब कि खुद इंसान ने अपनी मर्जी से वो Boundary खींची हुई होती है। तो देखिए ये तो जी हो गई हमारे सामने कि प्राकृतिक थी, ये Latitude के अकॉर्डिंग या Longitude के अकॉर्डिंग जो है हमने Boundary को डिसाइड कर लिया। आर्टिफिशियल में जैसे कि हमारा देश और हम बात करें पाकिस्तान हमारे बेटे के बारे में, तो कौन सी बीच में लाइन हो जाती है, तो रेड क्लिफ हो जाती है। तो रेड क्लिफ एक तरीके का आर्टिफिशियल है, पॉलिटिकल है, और रेड क्लिफ ने खींची थी, तो वहां पर जो है वो एक तरीके की आर्टिफिशियल लाइन हो जाती है। क्लियर हो गया।
तो ये हो गया हमारे सामने Boundary के बारे में। तो ये मैंने आपको Boundary के बारे में बता दिया कि कितने टाइप की होती है। अब भारत की Boundary के बारे में भी कुछ चीज़ों को हम जान लेते हैं कि भारत की Boundary से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। देखो, भारत की सीमा यानी Boundary ऑफ इंडिया अगर हमें समझना है तो दो चीज़ों से हम समझते हैं। एक होती है जलीय सीमा यानी वाटर Boundary. वाटर Boundary जैसे कि आपने देखा है ना कि भारत के जो निचले हिस्से में हमारा जो है एरिया जो है वो पानी से घिरा हुआ है, ये प्रायद्वीपीय भारत कहलाता है। प्रायद्वीपीय भारत का मतलब पेनिनसुलर इंडिया। पेनिनसुलर का मतलब क्या होता है, जो एरिया जो है वो तीन तरफ से पानी से घिरा हो उसे पेनिनसुलर कहा जाता है, प्रायद्वीप कहा जाता है। तो देखिए एक साइड, दो साइड, तीन साइड, तीन साइड से जो है वो पानी से घिरा होने के कारण ये जो एरिया होता है अपना, इसको पेनिनसुलर इंडिया कहा जाता है, यानी प्रायद्वीपीय भारत कहा जाता है। तो यहाँ पर देखेंगे कि पानी पानी से घिरा हुआ है। अब बात करें कि इसकी लेंथ कितनी आती है जलीय सीमा की भारत की, तो जलीय सीमा की जो लेंथ है भारत की वो इकसठ सौ किलोमीटर है। क्लियर। लेकिन अब अगर आपसे टोटल पूछ ले, टोटल में, टोटल में आ जाता है सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट एक, सोलह पॉइंट जीरो छः, जीरो छः किलोमीटर। इसका क्या मतलब हुआ भाई, इसका ये मतलब हुआ इसमें जो है वो आइलैंड भी शामिल कर लिए गए, लेकिन इसमें आइलैंड शामिल नहीं थे, ये सिर्फ और सिर्फ मुख्य भूमि से था। लेकिन अब इसमें सात हज़ार पाँच सौ सोलह में, सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर में कौन से आ जाते हैं, आइलैंड भी आ जाते हैं। एक बार मैं यहाँ पर साफ साफ से लिख देता हूँ। तो Boundary यहाँ पर आ गई आपके सामने इकसठ सौ किलोमीटर आ जाती है मुख्य भूमि की। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि टोटल कितनी है, तो टोटल है सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। तो ये हो जाती है आपके सामने टोटल। ओके, अब ये हमने वाटर Boundary को समझ लिया। एक बार अब जरा हम दूसरी Boundary के बारे में और बात कर लेते हैं, वो है लैंड Boundary या फिर कहें थल सीमा। थल सीमा जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पर एरिया जैसे हमने, जैसे मैप में आप देख पा रहे हो कि ऊपर की तरफ पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान भारत के साथ एक थलीय सीमा ही तो बनाता है। इसकी लेंथ कितनी है, तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर है। फिर यहाँ पर अफगानिस्तान के साथ एक सौ छः किलोमीटर है। फिर नीचे की तरफ चलते हैं, यहाँ पर एक तो हो गया ये चाइना हो गया, चाइना के साथ तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर की जो एरिया है या फिर एक सीमा साझा करते हैं। फिर नेपाल के साथ हो गया, हमने यहाँ पर देख लिया, भूटान हो गया, या बांग्लादेश हो गया। भारत की सबसे लंबी सीमा किसके साथ साझा की जाती है, तो बांग्लादेश के साथ की जाती है, क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये चीज़ें हमने देख ली, एक थल सीमा देख ली हमने, एक जल सीमा देख ली। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम थल सी, थल सीमा से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं कि भाई भारत जो है वो थल सीमा किस किस के साथ बनाता है, फिर एक एक करके उनके साथ क्या क्या डिस्प्यूट है, डिस्प्यूट है वो भी हम चीज़ों को देखेंगे। ओके, अच्छा, थल सीमा की जो लेंथ है वो भी पूछ ली जाती है। तो थल सीमा की जो लेंथ हो जाएगी हमारे सामने पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। ओके, यहाँ पर और थल सीमा में आपको देश याद रखने हैं, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, चीन, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश। ओके, अब यहाँ पर आगे चलते हैं और लैंड Boundary के बारे में हम और भी बातें को मतलब कि उनको लेकर आते हैं। तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे Boundary विद पाकिस्तान। तो Boundary विद पाकिस्तान में जो भारत जो है पाकिस्तान के साथ कौन-कौन से राज्य जो टच करते हैं, तो उसमें आ जाता है गुजरात, उसमें गुजरात आ जाता है, उसमें राजस्थान आ जाता है, उसमें पंजाब और जम्मू कश्मीर भी एरिया आ जाता है। अब टोटल लेंथ जो हमने इसमें देखी है तो लेंथ कितनी है, 3323 किलोमीटर है, ठीक है। इस लाइन को क्या कहा जाता है, इस लाइन को रेड क्लिफ लाइन कहा जाता है, ठीक है। ये चीज़ें हमें पता है। अब थोड़ा बहुत मैप में देख लेते हैं। तो देखिए ये रही 3323 किलोमीटर इसकी लेंथ हो जाती है यहाँ पर। और ये एक और चीज़ जो आप लोगों को समझनी है, यहाँ पर रेड क्लिफ लाइन जो है ये, ये यही जो है वो रेड क्लिफ लाइन है। ये ऊपर का जो एरिया है ना, ये एलओसी यानी लाइन ऑफ कंट्रोल कहा जाता है, एलओसी कहा जाता है। खैर इसके बारे में अभी बात करेंगे क्योंकि पीओके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, वो एक विवाद विवादास्पद है, वो हमारा है, हमारा एरिया है, भारत का ही एक अभिन्न अंग है। आने वाले टाइम में भारत उसको हासिल करेगा, डेफिनेटली करेगा, लेकिन अभी हम इसको जानेंगे कि एलओसी यानी फिर पीओके जो है वो क्या है। तो यहाँ पर आप लोगों के जो मैप है ये दिखाया गया है, यहाँ तक जो एरिया हो जाता है ना, ये एक मिनट, ये जो एरिया हो जाता है ना, ये होती है रेड क्लिफ लाइन, ठीक है। रेड क्लिफ कौन था, एक बंदा था, ब्रिटिश नागरिक था, उसने आके क्या किया, लाइन खींच दी, मैप उठाया और ऐसे सीधी ऐसे ड्रॉ कर डाली और कहा कि ये वाला एरिया पाकिस्तान का कहलाएगा और ये वाला एरिया भारत का कहलाएगा। तो ये हो गया हमारे सामने Boundary जो है हमने पाकिस्तान के साथ देख ली है यहाँ पर। ओके, ये जो है एलओसी है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। अब डिस्प्यूट की बात कर लेते हैं, जो पाकिस्तान के साथ हमारे जो डिस्प्यूट हैं, जो विवाद रहते हैं जमीन को लेकर, उसकी बात कर लेते हैं। तो डिस्प्यूट में सबसे पहले नंबर वन पे हम जिक्र करेंगे सर क्रीक की। क्लियर यहाँ पे। तो सर क्रीक को अगर एक बार मैं आपको मैप से समझाऊं तो देखिए ये गुजरात में आता है, आने वाले आगे मैप में भी मैं आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ। सर क्रीक है एक, यहाँ पर तो नहीं दिख पाएगी, एक सर क्रीक है, एक कोरी क्रीक है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो देखिए ये हो गया, यही कोरी क्रीक आ जाती है यहाँ पर, तो ये सर क्रीक होगी यहाँ पर। देखिए ये जो है लाइन इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन है, यहाँ पर रन ऑफ कच्छ पड़ता है, रण का कच्छ भी पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर जो है पाकिस्तान जो था, जब देश आज़ाद नहीं हुए थे तो यहाँ पर सिंध जो अंग्रेज थे, सिंध में जो अंग्रेज रहते थे और जहाँ यहाँ पर भारत के यानी गुजरात में जो अंग्रेज थे, इन्होंने अपने अपने एरिया में ये सर क्रीक को अपने अपने मैप में दिखा डाला। और ये विवाद तब भी चला जब भारत आज़ाद हुआ, और जब भारत आज़ाद हुआ तो पाकिस्तान और भारत की जो सेनाएं हैं वो आपस में इस जगह के लिए मुठभेड़ होनी यहाँ पर स्टार्ट हो गई। पाकिस्तान ने कहा कि ये एरिया मेरा है, और पाकिस्तान ने यहाँ पर एक ग्रीन लाइन ड्रॉ कर दी। आप देख पा रहे हो ना, ग्रीन लाइन ये पाकिस्तान के द्वारा ड्रॉ की हुई लाइन है। तो पाकिस्तान ने कहा यहाँ तक मेरा एरिया है, ठीक है। तो यहाँ पर भारत ने कहा कि यार क्या मजाक कर रहे हो क्या, है तुम जो बोलोगे तुम्हें दे देंगे क्या। तो यहाँ पर भारत ने अपनी एक रेड लाइन ड्रॉ कर दी। तो ये रेड लाइन जो है वो हमारी है, हम कहते हैं यहाँ तक का एरिया है, यहाँ से बॉर्डर स्टार्ट होती है और इस साइड वाला एरिया पाकिस्तान का, बाकी इस साइड का एरिया भारत का है। तो ये विवाद जो है यहाँ पर सर क्रीक को लेकर चलता रह रहा है। टोटल जो इसकी लेंथ है यहाँ तक सर क्रीक की वो है 96 किलोमीटर, ठीक है, 96 किलोमीटर जो है इसकी लेंथ हो जाती है। अब बात करें सर ये इतना फेमस क्यों है, क्या रीज़न है? देखिए रीज़न जो है वो ऑयल और गैस के लिए काफ़ी ज़्यादा रिच एरिया है यहाँ पर। तो कभी कभी यहाँ पर एक तरीके से भारत के जो मछुआरे यहाँ पर जाते हैं तो उसको पाकिस्तान पकड़ भी लेता है, और सेम भारत के साथ भी ऐसे किए जाते हैं, भारत भी ऐसे करते हैं कि पाकिस्तान के जो आते हैं, क्योंकि उनको Boundary एक तो चीज़ क्लियर नहीं है, जिसके चलते यहाँ पर ये चीज़ें सामने आ रही हैं, काफ़ी ज़्यादा इससे प्रॉब्लम क्रिएट भी होती है। तो ये हमने सर क्रीक के बारे में देख लिया। टोटल लेंथ कितनी होती है इसकी, 96 किलोमीटर होगी। और यहाँ पर ये एरिया फेमस क्यों है? ये एरिया फेमस इसलिए क्योंकि यहाँ पर तेल और गैस के रिजर्व मतलब कि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर पाए जाते हैं, इस कारण जो है वो पाकिस्तान इसके ऊपर अपना अधिकार जताने की कोशिश करता ही करता है। खैर उसके दिन तो वैसे भी बुरे चल रहे हैं, तो उसको छोटी छोटी चीज़ों की चाहिए कि भैया कहीं ना कहीं से कुछ तो मिल ही जाए। क्लियर हो गया। तो ये हमने पहला डिस्प्यूट हमने जान लिया है। अच्छा, क्रीक के बारे में बात करें कि क्रीक किसको कहते हैं, तो क्रीक का एक ऐसा एरिया होता है जिसके अंदर जो बनता है महासागरीय जल के पीछे की ओर गति करने से, ठीक है। क्रीक एक ऐसा एरिया होता है जिसमें महासागर की जो धाराएं हैं वो महासागर का जो जल है वो पीछे की ओर गति करता है, उसके बहने से जो है वो क्रीक का निर्माण होता है। जैसे हमारी उंगली जो होती है ना, उंगलियां जो होती हैं, फिंगर जो होती हैं, फिंगर के बीच में जो एरिया होता है ना, ये ऐसे मान ले कि ये एक फिंगर होगी, ये एक फिंगर होगी, ये एक ये एक और फिंगर होगी, ये ज़्यादा बड़ी फिंगर बनाती है। तो ये जो वाला बीच का एरिया होता है ना, इसको क्रीक कहा जाता है। क्लियर। तो आप देखेंगे ना तो ये इस तरीके का ही एरिया बना हुआ है। ओके, तो ये हो गया हमारे सामने डिस्प्यूट के अंदर फर्स्ट डिस्प्यूट सर क्रीक के बारे में। तो मैंने आप लोगों को इससे रिलेटेड चीज़ें यहाँ पर बता दी हैं। आगे चलते हैं, सेकंड डिस्प्यूट की हम बात करें तो सेकंड डिस्प्यूट में आता है हमारे सामने रण ऑफ कच्छ या कच्छ का रण आ जाता है यहाँ पर। देखिए 1908 में जो डिस्प्यूट हुआ था, डिस्प्यूट होना स्टार्ट हो सकता है, हम ये कह सकते हैं कि जो कच्छ के जो रूलर थे, राव जो थे, और जो सिंध के जो गवर्नमेंट थे, यहाँ से जो थे विवाद होना स्टार्ट होता है अपने अपने एरिया के अकॉर्डिंग। यहाँ पर कहते हैं कि मेरे अंडर आता है, ये मेरे अंडर आता है। तो ये 1914 के अंदर बॉम्बे गवर्नमेंट जो है वो एक मैप भी निकालती है, लेकिन एरिया ये जो है यहाँ पर जो विवाद है वो शांत नहीं होता। फिर क्या होता है, अप्रैल अप्रैल मई 1965 में जो इंडिया और पाकिस्तान की जो आर्मी है यहाँ पर क्लैश हो जाता है रण ऑफ कच्छ को लेकर। फिर फरवरी 1968, ये ध्यान रखना है कि 1968 के अंदर एक समझौता होता है, समझौते के अंदर रण ऑफ कच्छ जिसका 90% हिस्सा जो है वो भारत को दे दिया जाता है। लेकिन बाद में भी चीज़ें चलती हैं, 1997 के अंदर भारत और पाकिस्तान बैठ के आपस में बात करते हैं। देखिए सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर जो है वो बातें जो है वो मतलब कि एरिया का डिस्प्यूट जो है वो बातों से किया जा रहा है कि हमें ये चाहिए या फिर हमारी ऐसी नेगोशिएशन है वो बैठ कर की जा रही है, हथियारों का यूज़ यहाँ पे नहीं किया जा रहा। फिर सेम 2005, 2007, 2008, 2012 ये सब चीज़ें डायलॉग जो है वो अभी भी चल ही रहे हैं। क्लियर हुआ? तो अब मैं आप लोगों को एक बार सर क्रीक कर, कोरी क्रीक और रन ऑफ कच्छ दिखा देता हूँ। तो ये जो एरिया आप देख रहे हो ना, ये हो गया सर क्रिक, और यहाँ पर ये होता है कोरी क्रिक। पूछ लिया जाता है कि कोरी क्रिक कहाँ है। मैप मैंने बहुत ढूंढा, नहीं मिला था, बाकायदा ये गूगल मैप का यूज करते हुए मैंने आप लोगों को बताया है, ठीक है। ये Boundary होगी, इंटरनेशनल Boundary होगी। इस वाला जो एरिया होता है वो पाकिस्तान के पास आता है और इस वाला जो ये एरिया है ये भारत का आ जाता है। यहाँ पर, यहाँ पर इंडिया आ जाता है। और यही है रन ऑफ कच्छ, यही है रन ऑफ कच्छ। ये इस एरिया का दस परसेंट हिस्सा जो है पाकिस्तान के पास है, नब्बे प्रतिशत हिस्सा किसके पास है, भारत के पास है। क्लियर हो गया। तो ये रन ऑफ कच्छ से रिलेटेड चीजें भी हमने चीजों को समझ लिया है। ओके, तो अब आगे चलते हैं। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट या फिर कहीं सेंसिटिव इशू ये वाला है जिसमें हम थर्ड डिस्प्यूट के अंदर बात करने वाले हैं, पीओके यानी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। क्योंकि आपको पता है कि जब देश आज़ाद हुआ था तो देश आज़ाद होने के बाद पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज तो आने वाला कभी था ही नहीं, और उसने जैसे जाकर वहां कर, अ, जम्मू कश्मीर पर अटैक कर दिया था और कुछ हिस्से को अपने अंडर ले लिया था। तो यहाँ पर आपको जानना है कि पीओके में हमारे लिए क्या क्या चीज़ें हैं। हमारा ये अभिन्न अंग है, तो इसको देखना कि अब मैंने जैसे आपको एलओसी दिखाया था, लाइन ऑफ कंट्रोल है, वो कहाँ पर है, पीओके में ही है। भारत का सबसे ऊंचा पर्वत कहाँ पर पड़ता है, के टू गॉडविन ऑस्टिन, वो पीओके में ही है। देखिए भारत का ही हिस्सा है, इसलिए पूछा जाता है कि क्वेश्चन में कि भारत की सबसे ऊंचा पर्वत कहाँ पर है, वो तो के टू यानी गॉडविन ऑस्टिन है, इतना ध्यान रखना। और भारत का सबसे उत्तरी, अ, बिंदु कहाँ पर है या फिर उत्तरी, उत्तरी बिंदु को क्या कहा जाता है, उसको इंदिरा कोल कहा जाता है, जो पी, पीओके में ही आता है। मैप में जरा देखें तो मैप में जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पर जो है ये जो लाइन है ये, ये वाली ये एल ओ सी आ जाती है और ये एल ए सी यहाँ पर इसके साथ आ जाती है चीन के साथ यहाँ पर। क्लियर हो गया। ये सियाचिन ग्लेशियर है, सियाचिन के बारे में हम जानेंगे। दूस-, अगला जो डिस्प्यूट है वो सियाचिन से ही रिलेटेड हो जाता है। ओके, यहाँ पर अब आगे चलते हैं, अगले डिस्प्यूट के बारे में बात करते हैं। थर्ड डिस्प्यूट हो गया, फोर्थ डिस्प्यूट पे आते हैं। फोर्थ डिस्प्यूट यानी सियाचिन ग्लेशियर हो गया। तो सियाचिन ग्लेशियर जो है इसके बारे में आप लोगों को जान लेना चाहिए कि इसकी जो, जो लेंथ है और इसकी जो लेंथ होगी वो कितनी होगी, इसकी विड्थ है जो वो कितनी होगी, इसकी हाइट है वो कितनी होगी। इसकी लेंथ है बहत्तर किलोमीटर और इसकी विड्थ है वो दो से तीन किलोमीटर आ जाती है और इसकी हाइट जो है वो सत्तावन सौ मीटर हो जाती है, समुद्र तल से सत्तावन सौ मीटर हो जाती है इसकी हाइट। अब समझना कि हम जो हाइट जो मापते हैं या फिर पर्वत जो सबसे ऊंचा पर्वत माउंट एवरेस्ट है नेपाल में जिसको सागर माथा कहा जाता है, उसकी जो ऊंचाई मापी गई है वो ऊंचाई मापते कैसे हैं, वो समुद्र तल से मापा जाता है। और समुद्र तल से क्यों मापते हैं, क्योंकि समुद्र जो है वो हर जगह एक समान लेवल में होता है, इसलिए इसको जीरो मान लिया जाता है और इसी से जो है वो ऊंचाई मापी जाती है। तो ये जो हाइट है वो समुद्र तल से सत्तावन सौ मीटर है। तो ये चीज़ क्लियर होगी हमारे सामने। तो सियाचिन ग्लेशियर की लेंथ, विड्थ और हाइट हो जाती है। फिर एक और चीज़ है कि जैसे जैसे हम ऊपर चलते हैं ना, इस चीज़ को ध्यान रखना, या फिर आने वाले टाइम में मैं आप लोगों को कराऊंगा कि जैसे जैसे हम हाइट में ऊपर जाते हैं तो ऊपर जो है वो ऑक्सीजन की कमी होने लग जाती है। अब यहाँ पर जो है ऑक्सीजन की कमी लगभग 15% तक हो जाती है। तभी यहाँ पर जो हमारे देश के सिपाही जाते हैं उनको 3 चरणों में जो है वो ऊपर पहुंचाया जाता है। उनको एक हफ्ते के लिए रोका जाता है पहले स्टेप में, फिर चार एक हफ्ते के लिए फिर रोका जाता है, फिर 3-4 दिन के लिए फिर रोका जाता है। तो 3 स्टेप में जो है वो सियाचिन ग्लेशियर तक भारत के सिपाहियों को पहुंचाया जाता है। और बहुत ज़्यादा एक सेंसिटिव चीज़ हो जाती है यहाँ पर स्किन को लेकर, क्योंकि यहाँ पर अगर छोटा सा भी अगर आपको कट लग जाता है ना तो पूरी स्किन जो है वो नीचे आ जाती है, उतर जाती है, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी है। और इतनी ठंड में खड़े होकर हमारे जवान हमारे देश की हिफाजत कर रहे हैं, तो बहुत एक गर्व वाली, और हमें इस चीज़ को समझना भी चाहिए। क्लियर हुआ? तो ये होगी हमारे सामने सर्कल या फिर कहें सियाचिन ग्लेशियर से रिलेटेड दूसरी बात। एक और चीज़ जो हमें समझना है कि यहाँ पर ना एक इंडस सियोक और रि-, सियोक रिवर, इंडस रिवर और सियोक रिवर और नुब्रा नदी, ये नुब्रा नदी जो है वो सियाचिन ग्लेशियर से ही निकलती है, ठीक है। नुब्रा नदी जो है वो सियाचिन ग्लेशियर से निकलती है। नुब्रा नदी जो है वो सहायक नदी है इस सियोक नदी की, ठीक है। इस सियोक नदी की जो सहायक नदी कौन सी है? नुब्रा नदी। और ये सियोक नदी जो है वो सहायक नदी किसकी है? इंडस रिवर की। अब ऐसा मत समझ लेना कि इंडस रिवर जो वो सियाचिन ग्लेशियर से निकलती है, नहीं, मुझे ये चीज समझानी थी कि नुब्रा नदी जो है वो सियाचिन ग्लेशियर से निकलती है। अभी नुब्रा, नुब्रा नदी मिलती किसमें? वो सियोक नदी मिलती है। सियोक नदी किसमें मिलती है? वो जाके इंडस रिवर में जाकर मिल जाती है। क्लियर हो गया? अब यहाँ पर जो है मैं आप लोगों को मैप के थ्रू इस चीज़ को भी दिखा देता हूँ। क्लियर यहाँ पे। अब एक चीज़ और है, 1984 में मेघदूत ऑपरेशन चलाया गया था इंडस, अ, सियाचिन ग्लेशियर से रिलेटेड, जहां पर पाकिस्तान को पीछे हटा दिया गया था। तो यहाँ पर देखिए ये हो गया अपने सियाचिन ग्लेशियर। और यहाँ पर एक चीज़ है, यहाँ पर काराकोरम, काराकोरम रेंज भी यहाँ से गुजरती है, ट्रांस हिमालय जिसको कहा जाते हैं, तो ये भी ध्यान रखना, इसको ट्रांस हिमालय जो है वो यहाँ से होकर पास कर रहा होता है। तो एक ये होगी, ये चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी हैं यहाँ पर। ओके, अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट डिस्प्यूट की बात कर लेते हैं। जो नेक्स्ट है हमारे सामने वो है फिफ्थ डिस्प्यूट, इंडस रिवर या सिंधु घाटी नदी हो जाता है, इससे रिलेटेड इशू है। अच्छा, सिंधु नदी जो है वो आप यहाँ पर देखेंगे तो ये रही जो सिंधु नदी है, ये, ये जो है, पहले तो इसका ओरिजिन जान लीजिए कि निकलती कहाँ से है। तो ये जो ओरिजिन है इस सिंधु नदी का वो है चेमायुंग डुंग ग्लेशियर, चेमायुंग डुंग ग्लेशियर। तो काफ़ी सारी जो नदियाँ हैं यहाँ से निकलती हैं इसी ग्लेशियर से, इनका अलग अलग नाम है, जैसे ब्रह्मपुत्र होगी इसी ग्लेशियर से निकल रही होती है, लेकिन उसको अलग कहा जाता है, उसका अलग नाम है। खैर, जब ब्रह्मपुत्र नदी या फिर कहें कि भारत में हम ड्रेनेज सिस्टम करेंगे भारत का, तब वहाँ पर इस चीज़ को समझेंगे। तो चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से ये निकलती है, वो चीन की साइड में पड़ जाता है ये, ठीक है। तो ये हो गया हमारे सामने चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, क्लियर। अब इसके बाद बात करें कि एक मिनट, इसके बाद बात करते हैं हम सेकंड, सेकंड कि भाई भारत में ये एंट्री कहाँ से करती है। तो भारत में जो ये नदी है इंडस नदी जो है वो ये एंट्री करती है दामचुक, दामचुक जो एरिया हो जाता है ना, यहाँ से जो है वो एंट्री करती है भारत के अंदर, एंट्री करती है दामचुक एरिया से भारत के अंदर ये एंट्री करती है। और एग्जिट कहाँ से करती है भारत में से, तो चिलास नाम से एक एरिया हो जाता है भारत के अंदर जो है वो, ये जो है वो एरिया जो होता है वो चिलास नाम से एरिया हो जाता है, जिसके अंदर क्या है भारत से ये बाहर निकल जाती है इंडस रिवर। क्लियर हो गया यहाँ पर।
तो एंट्री हमने समझ ली कहाँ से है, दामचुक होगी, और एग्जिट कहाँ से हो गया, चिलास रिवर हो गया, चिलास नाम का एक स्थान हो गया। अब निकलती कहाँ से हैं ये, चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती हैं जो चीन में आ जाता है यहाँ पर। ओके, अब ये क्या था कि 1947 में जब हमने क्या किया था, भारत सरकार ने या फिर कहीं भारत ने यहाँ पर पानी रोक दिया था, काफ़ी ज़्यादा मुसीबत आ गई थी आ, पाकिस्तान के अंदर। तो यहाँ पर जो था क्या कहा जाता है कि यहाँ पर जो था आ, उसी वक्त 1948 में अमेरिका ने अपनी टेनेसी रिवर या टेनेसी सिस्टम जो है वो या टेनेसी स्कीम जो है वो लॉन्च की हुई होती है। तो यहाँ पर एक तरीके से जो यूएन में चले गए थे या फिर कहें कि एक मध्यस्थता कराने के लिए जो जवाहरलाल नेहरू हैं वो चले गए थे कि भाई इस चीज़ की मध्यस्थता की जाए कि ये नदी को लेकर। तो उस वक्त एक ट्रीटी होती है, वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये ट्रीटी करवाई जाती है। उस ट्रीटी को कहा गया था, यहाँ पर देखिए ये वाटर इंडस वाटर ट्रीटी जो थी वो करवाई जाती है 1960 में, वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये ट्रीटी या फिर एक संधि करवा दी जाती है 1960 में। अब इसमें क्या किया गया, इसमें ये किया गया कि जो नदियां हैं इंडस, झेलम और चेनाब, ये जो नदियां हैं तो इसमें से इसका 80% पानी, देखिए ये जो नदियां होंगी इसका 80% पानी जो है वो कौन यूज करेगा, वो पाकिस्तान यूज करेगा, ठीक है। और बाकी जो बच गई रावी, ब्यास और सतलुज, इसमें से जो 80% पानी है, इसका जो 80% पानी है वो कौन यूज करेगा, वो भारत यूज करेगा। तो यहाँ पर ये जो चीज़ है वो डिवाइड कर दी गई किसके द्वारा, 1960 में वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये एक संधि हो गई थी। ओके, यहाँ पर अब यहाँ पर अब भारत सरकार काफ़ी सारे प्रोग्राम बना रही है, धाम बना रही है, डैम बना रही है यहाँ पर, जैसे झेलम में, चेनाब पे। तो इसको लेकर भी पाकिस्तान बौखलाया हुआ है कि देखिए आप ट्रीटी का उल्लंघन कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में भारत किसी भी संधि का उल्लंघन नहीं कर रहा। बेचारे पाकिस्तान वालों ने उस वक्त पढ़े लिखे नहीं होंगे या फिर अभी भी नहीं पढ़े लिखे हैं, पढ़ा नहीं था कि भाई भारत जो है वो इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए डैम बना सकती है, इलेक्ट्रिसिटी यूज मतलब इलेक्ट्रिसिटी अगर उसे प्रोड्यूस करनी है तो इन नदियों का पानी जो है वो यूज़ किया जा सकता है। तो एक तरीके से शायद ये पढ़े लिखे कम होंगे वहाँ पर, तो ये ऐसी बातें बोल रहे हैं। क्लियर हुआ? तो ये जितना भी था, हमने जितना भी डिस्प्यूट था पाकिस्तान के साथ, सारी चीज़ों को हमने कवर कर लिया है। साथ ही साथ हमने Boundary को भी समझ लिया है। उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। तो समझ में आई हैं तो ऐसी ही वीडियोज़ पाने के लिए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, क्योंकि अगर आपके सब्सक्राइब से ही मुझे मोटिवेशन मिलती है, मुझे लगता है कि बच्चे को समझ में आ रहा है तो मेहनत करने में और ज़्यादा मज़ा आता है। आपके लिए ही चीज़ें हो रही हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ऐसा नहीं है कि आप लोगों को इसके अंदर कुछ भी पैसा दे रहा है सब्सक्राइब देने के, सब्सक्राइब करने में, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो लाइक, सब्सक्राइब, साथ ही साथ पीडीएफ जो है मैंने आप लोगों को बता दी है कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। उसके बाद इसमें बस इतना ही था। हाँ, शेयर कर सकते हैं, हम शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं, बहुत जल्द इसके अगले पार्ट में हम मिलते हैं जिसके अंदर जितने भी बचे हुई बाउंड्रीज हैं, जैसे अफगानिस्तान होगी, चाइना होगी या फिर म्यांमार होगी, इनके साथ हमारे क्या क्या डिस्प्यूट हैं, इनकी बाउंड्रीज हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं विद मैप के साथ हम कवर करने वाले हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for watching this video.